आज की स्वीडियो में हम पांच बहुती क्रीपी घोष्ट वीडियो देखने वाले हैं जिने देखकर आपकी हालत खराब हो सकती है तो वीडियो देखने से पहले बातरूम करके आजाएए शुरू करते हैं आज का तकड़ा घोष्ट वीडियो यह रिकोर्डिंग जापांच से आई यह जहां कहीं साल पहले एक मईला ने अपने अपार्टमेर में कुछ भयानक चीज केद की थी और वो देखते हैं कि केमरे में क्या खोबना केद हुआ में करेंए गिएकि दिकोर्टमेर करिया करें थ आईर्छॉर्टम्हार्ग्न' प्य cabinetsky केमरे की वीडियो केप्चर करते हुए एक पॉइंट पर मैला को कुछ बहर डरावना दिखाई देता है उसके सामने एक अजीब गरीब काले रंग का डरावना क्रियेचर खड़ा होता है डर के मारे मैला के हाथ से मोबाइल छूट जाता है और नीचे गिर जाता है साथ ही हमें वीडियो में एक भयानक दहाड भी सुनाई देती है ये एक चिमपाजी जैसा लग रहा था तो आपको क्या लगता है कि सच में वहाँ कोई क्रीपी दाना हुता या फिर ये महज एक प्रेंक था आप डिसाइड कीजिए अगला वीडियो टिम सेवर नाम के एक यूजर ने अपने अकाउंट पर शियर किया है जिसे उस रात इतना खौपनाग मंजर देखने को मिला कि शायद वो सपने में भी इसका सामना करने की कभी नहीं सोचेगा तिम एक कार खाने में सुरक्सा गाड के रूप में नाइट सिप्ट करता है उस रात वो पूरी फेक्टर में अकेला था अचानक उसे किसी के चीकने की आवाज आती है और वो उसे जाचने निकलता है लुक एट देट घएड़ प्सकिष्ट स्पुपआवस में गह जएफ झाड़स न伸 अंपुआवस बचल I guess we're doing this hello जादा जादा़। जादा आचंब टॉजड़ अंस पिल्खट नादा वट व.. वट और भर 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 इसके बाद वो एक श्टोर रूम में एंटर करता है जहां उसका सामना एक अंजान डेमन से होता है होता है झाल चाल कर दोग। आपकत हुदुए झाँ, खराए। झाँ, झाँ, झाँ उसे एक मैला की आवाज आती है और जैसे वो मुड़ता है तो उसकी आखों के सामने एक भयानक प्रेत होता है उसके डराओने पंजे साप देखे जा सकते हैं टीम इसके करीब जाने की कोशिश करता है लेकिन वो पलक जपकते ही वहां से गायब हो जाता है हलांकि टीम बहादूरता और वो इसे देखकर गवराय नहीं और इसकी जाच करता रहा वैसे वीडियो बिल्कुल भी फेक नहीं लगता है क्योंकि किसी भी सादरन इंसान का इस तरीके से गायब होना लगबग नामुमकिन सा है तो आपको क्या लगता है कि इस कारकाने में सच में कोई प्रेत मोजूद है या फिर कुछ और अगला वीडियो पेरा नारमिस नाम के एक यूटूब चेनल पर अपलोड किया गया है इस चेनल के ओनर जोनी और जोर्डन भूतिया इस्तानों पर जाकर वहाँ पर भूतों की उपस्तिती का निरक्षन करते हैं एक ऐसी रश्यमाई गटना इनके साथ भी होती है दावा किया जाता है कि 7 नौंबर 1986 को विनिपेग में एक बरिफिला तूफान आया था एसे एक पिता और पुत्री भी इस तूफान में पस गए तूफान के कुछ समय पहले उनकी बेटी काफी भीमार रहती थी और उनके घर में कहीं पेरानॉर्मल एक्टिविटीज भी हो रही थी दिरे दिरे वह लड़की कमजोर होती जा रही थी एक दिन उस लड़की की रशमय तरीके से मोत हो गई और पिता भी इस गर को छोड़ कर वहाँ से चला गया इसके बाद इस गर में एक अन्य महिला रहने आए उसे भी कुछ पेरानॉर्मल गटना का अनुबह हुआ और उसने जोनी और जोर्डन को वहाँ निरेक्शन करने के लिए बुलाया जोन और जोर्डन ने अपने गोस्ट गेजेट के साथ वहाँ पर निरेक्शन किया निरेक्शन के दोरान उन्होंने एक टिक टोक फिल्टर का यूज किया जिसके बारे में कहा जाता है किसमें गोस्ट को केप्चर किया सकता है आओ देखें उन्होंने पूरे घर को केमरे पर फिल्माया लेकिन उन्हें कहीं कुछ ऐसा नजर नहीं आया इसके बाद उन्होंने जैसे टिक टोक फिल्टर पर इसे कैप्चर करना शुरू किया तो एक आकरती इसमें दिखाई दे जाती है लेकिन ये सबूत काफी नहीं था कि वे साबित कर सके कि वहाँ सच में कोई गोश्ट मोजूद था क्योंकि ये फिल्टर का कोई हिडन फिचर भी हो सकता है इसलिए वो अगले दिन आउजा बोर लेकर उसी घर में दोबारा जाते हैं इसके बाद वे इस पर गेम भी खेलते हैं लेकिन वहाँ पर कोई भी पेरानॉर्मल एक्टिविटी रिकोर्ड नहीं होती है इसके बाद उन्होंने इस आउजा बोर के चारो और अपने केमरे लगा दिये और इस पर निगरानी रखना शुरू की इसके बाद जो कुछ भी खोपना केद हुआ उसे हम अब देगने वाले हैं प्लेचेट पूरे बोर्ड पर घूमना शुरू कर देता है हालांकि दो दिन की इन्वेस्टिगेसन में उनके साथ कहीं पेरानॉर्मल गटना है हुई जो ये साबित करने के लिए काफी है कि उस गर में सच में किसे शेतानी शक्ती का साया था इसलिए का जा सकता है कि इस दुनिया में बगवान है तो भूत भी मोजूद है बस वो सबको दर्शन नहीं देते वीडियो के अंतिम फुटेट भी सच में काफी रश्यमाई और दिल देला देने वाली है जो एक CCTV केमरे के अंदर रिकॉर्ड हो जाती है जहां पर सुरक्सा गाड के साथ एक भ्यानक हाथसा हो जाता है आओ देखें जाता है जाता है जाता है आप देख सकते हैं कि एक सुरक्षा कर्मी किसी से बात कर रहा है लेकिन वो CCTV केमरे के अंदर नजर नहीं आ रहा है शायद वो केमरे के आगे आने में शर्मा रहा है जब ये सुरक्सा गाड ऐसी हरकते कर रहा था तो केमरा ओपरेटर का ध्यान इस पर गया ओपरेटर बोलता है कि केमरे पर कोई मेला नजर नहीं आ रही है जबकि गाड बोलता है कि वहाँ पर एक मेला मोजूद है और उसने अपना नाम अभी गेल बताया इसके बाद ओपरेटर ने बताया कि अभी गेल नाम की मेला तो दो मेने पहले ही मर चुकी है इतना सुनते ही गाड को चक्कर आ गए और वो तुरंट वहाँ से 921 हो गए तो आपको क्या लगता है कि गाड को सच मुझ में कोई भूत दिका या पिर ये सब एक प्री प्लान था कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए तो ऐसे एंट्रेस्टिंग और मिस्टीरियस वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई